बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई थी मज़ेदार से शाशलिक और चाइनीज़ राइस की रेसिपी, जो कि आपको इंट्रो देख के अंदाज़ा हो गया होगा। तो आइए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने एक पतीली में पानी गर्म करने के लिए रख रख दिया था चावल उबालने के लिए ना। अभी पानी अच्छी तरह उबल गया। अब इसमें मैंने एक खाने का चम्मच नमक डाला है। नमक डालने के बाद मैं अब इसमें उबाल आने पर चावल डाल दूँगी। चावल मैं पहले ही बॉयल करके ना रख लूँगी ताकि थोड़े से अलग अलग ना खिले खिले से हो जाते हैं। ज़रा थोड़ी देर पहले ही चावल को उबाल लेना तो बहुत अच्छे से ना खिले खिले से बॉयल होते हैं चावल ना। तो बस ये है कि अब ये जब तक चावल बॉयल होंगे तो मैंने एक चूल्हे पे जो है ना कढ़ाई रख ली थी। कढ़ाई रखने के बाद अब इसमें जो है ना मैं कुकिंग ऑयल डालूँगी। आधा कप के बराबर मैं इसमें ऑयल डालूँगी। अच्छा, ऑयल को मैं गर्म होने दूँगी। जब ऑयल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा फिर इसमें मैं जो है ना कम अज़ कम एक खाने का चम्मच जो है ना लहसुन, चॉप किया हुआ लहसुन डालूँगी। लहसुन डालने के बाद मैं लहसुन को जो है ना हल्का सा ब्राउन करूँगी, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करूँगी, लाइट ब्राउन करूँगी लहसुन को ना। तेल में लहसुन को मैं चम्मच की मदद से ना अच्छी तरह चलाई चलाती रहूँगी और फिर उसको मैं जो है ना लाइट गोल्डन सा ब्राउन कर दूँगी। अब लहसुन ब्राउन हो गया है, देखें कितना अच्छा सा कलर आ गया। अब इसमें जो है ना मैं चिकन शामिल करूँगी। चिकन भी डालने चिकन डालने के बाद मैं इसको ना चिकन को भी अच्छी तरह ही लहसुन के साथ फ्राई कर लूँगी, क्योंकि ताकि चिकन का कलर भी थोड़ा चेंज हो जाए। अच्छा, चिकन को फ्राई करूँगी मैं अच्छी तरह। फिर जो है ना देखिए वैसे चिकन का कलर जो है ना चेंज होना शुरू हो गया, क्योंकि तेल जो है ना मैंने काफ़ी सही अच्छा सा गर्म करा हुआ था ना इस वजह से ना। तो अब ये देखें चिकन जो है अच्छी तरह फ्राई हो गई है। चिकन फ्राई हो जाएगी ना। अब इसमें जो है ना मैं डालूँगी चीनी। चीनी जैसे जो है आधा खाने का चम्मच जो है ना मैं इसमें चीनी शामिल करूँगी। ये देखें चीनी डाली है मैंने इसमें, और आधा खाने का चम्मच ही मैं इसमें ना कुटी हुई मिर्चें शामिल करूँगी। कुटी हुई मिर्ची और चीनी शामिल करने के बाद मैं इसमें अच्छी तरह चम्मच चलाऊँगी। चम्मच चलाने के बाद मैं इसमें ये देखें मैंने जो है ना तकरीबन दो खाने के चम्मच भर के ना इसमें अब सिरका शामिल करा है। सिरका मिक्स करने के बाद अब जो है ना मैं इसमें दो खाने के चम्मच ही भर के मैं इसमें ये सोया सॉस डाल रही हूँ। फिर अब मैं इसको जो है ना कवर करके पकने के लिए छोड़ दूँगी ना, जिसमें मुर्गी भी गल जाएगी और इसी में जो है ना अच्छी तरह ना मसाले में मुर्गी में मसाला भी ये जज्ब हो जाएगा।
अब ये देखें, मैंने इस सारी चीज़ें डालने के बाद जब मुर्गी पकने के लिए रखी थी आपके सामने तो ये देखें, ये माशाल्लाह से कितना अच्छे से ना इसका मसाला भुन गया मुर्गी जो है ना इसमें अच्छी तरह ये मसाला मिक्स हो गया है। अब जो है ना मैं इसमें ये चिली सॉस डालूँगी, इसमें मैं केचप डालूँगी। ये केचप है सादा वाला ना, वो मैंने इसमें एक प्याली भर के आपके सामने डाला है। अब मैं इसमें चिली गार्लिक सॉस डाल रही हूँ, भर के ये भी एक प्याली ना। इसको भी मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। अच्छा ये मैं शाशलिक बना रही हूँ ना चाइनीज़ राइस के साथ ना, तो बच्चे शौक़ से खाते हैं तो इसलिए ना मैं इसके साथ ये शाशलिक भी बनाती हूँ। अच्छा अब इसमें जो है ना मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर पीस लिए थे, वो भी मैंने इसमें शामिल कर दिए। आधा खाने का चम्मच देखें मैं इसमें काली मिर्चें डाल रही हूँ और आधे से थोड़ा कम जो है मैंने इसमें वाइट दखनी मिर्चें डाली हैं और आधे से कम ही मैंने इसमें मतलब चिकन पाउडर डाला है। ये सारी चीज़ें डाल के मैं इसको अच्छी तरह ना मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद मैं इसको बहुत मतलब एक उबाल सा आ जाएगा ना चिकन में। इसमें ना अच्छी तरह ये देखें, इस बबल्स आना तो शुरू हो गए साइडों में, देखें आप ना पकना शुरू हो गया मसाला ना इसका अच्छी तरह। अच्छा अब जो है ना मैं इस तरह बबल्स आने के टाइम पे मैं इसमें ये सब्ज़ियाँ शामिल कर दूँगी। सब्जियों में मैंने ये प्याज ली हुई है, देखें मैंने इस तरह क्यूब्स में काट ली थी इसको, शिमला मिर्च ली हुई है और इसमें मैं डालूँगी टमाटर। टमाटर मैंने बिल्कुल साफ़ कर लिए थे ना, इस तरह बारीक करके मैंने क्यूब्स की शक्ल में टमाटर भी इसमें डाल दिए। अच्छा इन सब्जियों को ज़्यादा पकाते तो हैं नहीं ना, मतलब इनको थोड़ा क्रंच ही रखते हैं तो वो ज़रा मज़े की लगती है ना। तो बस मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको एक दो मिनट के लिए ना बस कवर करके पकने के लिए छोड़ूंगी, ज़्यादा देर मैं इसको नहीं पकाऊंगी। बस अब जो है ना मैं इसको कवर कर दूँगी। कवर करके ना थोड़ी देर बना पकाऊंगी मैं इसको बस। ये देखें, अच्छा थोड़ी देर पकेगा उसके बाद जो है ना ये देखें ये पक गया अच्छी तरह ना। मैंने आपको बताया था ना पाँच से सात मिनट में सिर्फ इसको पकाऊंगी। अच्छा अब जो है ना मैं इसको थोड़ा सा गाढ़ा करने के लिए मैंने एक चम्मच भर के जो है ना प्याली में कॉर्नफ्लोर डाल के पानी में मिक्स करके ना वो भी इसमें शामिल कर दिया। अब ये शाशलिक जो है ना ये मेरा तैयार हो गया, बड़े ही कोई मज़े का शाशलिक है ये। ये देखें बस अब मैं इसको कवर करके चूल्हे से उतार दूँगी क्योंकि ये मज़ेदार सा शाशलिक जो है ना तैयार हो गया है। अच्छा अब चलते हैं चाइनीज़ राइस की तरफ। तो आइए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। ये मैंने कढ़ाई रख दी थी, अब इसमें जो है ना मैं ऑयल डाल रही हूँ। अच्छा इसमें भी मैं ज़्यादा तेल नहीं डालूँगी, बस ये कि एक कप भर के मैंने इसमें ऑयल डाला है। अच्छा ऑयल को गर्म करने के बाद जो है ना मैं इसमें एक मैंने जो है ना समझे भर के खाने का चम्मच जो है ना मैंने इतना लहसुन जो है उसको बारीक चॉप किया हुआ था, वो मैं इसमें डालूँगी। लहसुन डालने के बाद इसमें भी वही है, ज़्यादा प्रोसेस नहीं है इसका भी कोई ना। लहसुन को भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। ये देखें, ये बड़े मज़े का लगता है चाइनीज़ राइस तो कभी कभी मतलब ये है कि बनाते हैं पर ये बहुत ज़्यादा शौक़ से खाया जाता है और बहुत ही मज़े का बनता है और इतनी कलरफुल सा बनता है, बहुत ही खूबसूरत। शाशलिक भी इतना अच्छा लगता है दिखने में और चाइनीज़ राइस भी बड़े मज़े के लगते हैं। तो अब ये देखें, ये गोल्डन ब्राउन सा हो गया ना लहसुन। अब इसमें जो है ना मैं चिकन डाल दूँगी। चिकन को मैं ना अच्छी तरह है ना इसमें लहसुन के साथ फ्राई करूँगी। अच्छा चिकन भी देखें मैंने इस तरह ना बारीक बारीक करके ना मतलब बोनलेस जो है ना बोटियाँ छोटी छोटी मैंने इसकी कटवा ली थी तो ये सही रहती है ना इसमें। अच्छा बहुत से लोग जो है ना चाइनीज़ राइस में वो अंडा भी डालते हैं तो बच्चे मेरे ज़्यादा शौक़ से खाते नहीं हैं तो इसलिए मैंने अंडा नहीं डाला था इसमें। अंडा कुछ ज़्यादा मज़े का इसमें मतलब लगता नहीं है ना। तो बस ये है कि ये देखें प्याज चिकन जो है ना अच्छी तरह ये इसमें फ्राई हो गई है। अब इसमें जो है ना अच्छा मैं चिकन के साथ ही जो है ना इसमें गाजरें डाल दूँगी। गाजरें जो है ना गलने में टाइम लेती है ना तो मैं बस चिकन में जो मैंने आपके सामने सिर्फ लहसुन डाला हुआ है अभी और चिकन डाली हुई है। अब मैं गाजरें जो है ना चिकन के साथ मिक्स करके ना सिर्फ थोड़ी देर के लिए गाजरें ही पकाने के लिए छोड़ दूँगी ताकि गाजरें गल जाएँ। गाजरें जो है ना वो फिर अच्छी मज़ेदार नहीं लगती ना, फिर वो सही तरह गलती नहीं है अगर बाकी सब्जियों के साथ डाल देना। तो बस यही कि गाजरें मैं पहले डाल के और मैं थोड़ी देर इसको मैंने अच्छी तरह ये इसमें चिकन के साथ फ्राई करके अब इसको जो है ना मैं कवर करके पकने के लिए छोड़ दूँगी। चिकन, ये चिकन और गाजरों को कोई तकरीबन दस मिनट के लिए, क्योंकि चिकन भी उसमें अच्छी सी गल जाएगी और गाजरें भी मेरी बहुत अच्छी सी ना इसमें गल जाएंगी। बस ये आधी प्याली मैंने इसमें पानी डाल दिया और पानी डालने के बाद ना अब मैं इसको मिक्स करूँगी और मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके पकने के लिए छोड़ दूँगी पाँच से दस मिनट के लिए। अब ये देखें, ये जो है ना गाजरें मैंने पाँच से दस मिनट पकाई थी। देखें अच्छी तरह ऑयल भी ऊपर आ गया इसमें और चिकन भी गल गई है मेरी, गाजरें भी बहुत अच्छी सी गल गई ना। अब मैं इसमें जो है ना बाकी सब्जियां शामिल करूँगी, जिसमें जो है ना मैंने बड़ी मेहनत से पहले सब्जियां काटी थी सारी ना बैठ के ना। तो बस ये है कि अभी अच्छा अब इसमें जो है ना ये मैंने वही दो खाने के चम्मच भर के सिरका डाल दिया है, दो खाने के चम्मच भर के मैंने इसमें सोया सॉस डाल दी है। अच्छा सारी गेम ही इन मसालों की होती है ना, इसमें कुछ लाल मिर्ची ऐसी कुछ तो डलता ही नहीं है। अच्छा मैंने चिकन पाउडर डाल दिया था आधा खाने का चम्मच, एक खाने का चम्मच भर के मैंने इसमें काली मिर्चें डाली हैं, आधा खाने का चम्मच मैंने इसमें वाइट दखनी मिर्चें डाली हैं। ये सारे मसाले डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह चिकन में मिक्स कर लूँगी, क्योंकि इसमें जो है ना हम लोग लाल मिर्च या हल्दी या इन चीज़ों का इस्तेमाल तो करते नहीं हैं। अच्छा अब इसमें जाएंगी सब्जियां, जो कि ये है बंद गोभी, और इसमें अब जाएगी शिमला मिर्च।
शिमला मिर्च डालूँगी मैं इसमें, मैंने वो भी बारीक बारीक काट ली थी ना लंबाई में, ये देखें। और अब इसमें जो है ना जाएगी, शामिल होगा इसमें हरी प्याज। अच्छा, ये सारी सब्जियां डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह ना अभी चम्मच से मिक्स करूँगी। अच्छा, वही बात है कि ये जो चाइनीज़ राइस की सब्जियां होती हैं इनको भी ज़्यादा नहीं पकाते ना, तो इसलिए मैंने गाजर को बस पहले पका लिया था। बाकी ये सब्जियां जो है ना ये ज़्यादा देर नहीं पकेंगी, मुश्किल से दो तीन मिनट के लिए बस इसको कवर करके पकाऊंगी। तो ये थोड़ी क्रंच क्रंची अच्छी लगती हैं, बहुत मज़े की लगती है ना। ये कितना खूबसूरत सा ही कलर आ गया, देखें सारी सब्जियों का, माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा कलर लग रहा है ये। सारी सब्जियां मैंने मिक्स कर दी थी। अब जो है ना मैं इसको कवर करके मुश्किल से दो तीन मिनट पकाऊंगी। अच्छा, तो अब ये देखें, ये मेरी सब्जियां जो है ना ये ज़बरदस्ती पक के तैयार हो गई हैं। अब जो है ना मैं इसमें ये बॉयल चावल डालूंगी जो मैंने सबसे पहले बॉयल करके रख लिया था ना, मतलब सब्ज़ी और ये जो है ना सब चीज़ें काटने से पहले ही मैंने चावल बॉयल करके रख दिए थे तकरीबन एक घंटा पहले ना, तो ज़रा ये अच्छे खिले खिले हो जाते हैं। अच्छा, मैं थोड़े थोड़े करके मैं मिक्स करी थी, मैंने आधी सब्ज़ी निकाल ली थी, पहले आधे चावल मिक्स करे, फिर उसके बाद मैंने आधे चावल मिक्स करे, क्योंकि मुझे जो है ना मिक्स करने में थोड़ा सा मसला हो रहा था, मुझे लग रहा था बर्तन थोड़ा छोटा है ना मेरा, तो इस वजह से मैंने जो है ना फिर दो हिस्सों में इसको मिक्स करके फिर एक जगह कर लिया था। ये देखें, आधा मैंने इसमें कढ़ाई में मिक्स कर लिया था और आधा मैंने अलग बर्तन में मिक्स करके फिर इन सबको मैंने ना एक जगह कर दिया था, क्योंकि ये ना मुझे थोड़ा छोटा लग रहा था ना, तो अगर मैं एक साथ करती ना तो फिर उसमें चावल दब जाते। तो अब ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार से चाइनीज़ राइस तैयार हो गए ये। आपको देख के अंदाज़ा होगा माशाल्लाह इसमें मिर्चें वगैरह सब कुछ बिल्कुल बराबर थी और ये बहुत ही मज़े के बने थे दोनों चीज़ें। तो बच्चों ने भी सबने बहुत शौक़ से खाया था। तो बस अब ये भी तैयार है। अब ये मैं इसको कवर कर देती हूँ और अब मैं आपको इसको ना डिश में निकाल के दिखाऊंगी, तो आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कितने मज़े के बने। ये देखें माशाल्लाह से इतना खूबसूरत कलर था और इतने मज़े का जायका था ना कि बहुत ही ज़्यादा कोई ज़बरदस्त बने था। आप लोग ये ज़रूर बनाइएगा। मैंने बहुत आसान रेसिपी से मतलब ये बनाया है, आप लोग इस तरह ज़रूर बनाइएगा तो आप लोगों को मज़ा आ जाएगा। तो ठीक है, अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलती हूँ मैं आप लोगों से एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।